हाई गाईज, आप लोगों का प्यार चैनल को सराने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, मेरे पास बहुत फोन आते हैं पेशन्स के कि फुल मौथ इंप्लांट का कॉस्ट क्या है, रूट किनाल का कॉस्ट क्या है, फुल मौथ इंप्लांट किस-किस तरह के होते हैं, डेली ए उन पर बताना बहुत ही मुश्किल है कि full mouth implants का जो cost है वो क्या होगा because बिना देखे, बिना क्लिनिक में आए cost बताना एक roughly idea देना मेरे लिए बहुत मुश्किल है because वो all depend करेगा कि जो surgical techniques अब क्या-क्या factor depend करेंगे full mouth implant के cost के लिए सबसे पहला implant कैसी bone है augmentation जो area है जहां पर हम implant डाल रहे हैं वो कैसा area है उसमें augmentation होगी या नहीं होगी, grafting होगी या नहीं होगी, estheric area या non estheric area है flap कैसा रहेगा, free gingival grafting की जरुद पड़ेगी या नहीं पड़ेगी sutures कैसे डलेंगे, bone grafting की जरुद पड़ेगी या नहीं पड़ेगी अब bone defect अगर है वो वो कैसा defect है तो बहुत सारे चीज़े दिमाग में रखनी पड़ती है और उसके बाद जब surgery हम करते हैं तो वो guided होगी या non guided होगी precision guided में आपको precision मिल जाता है surgery हम लोग magnification के साथ करते हैं जो magnification के साथ surgery करते हैं तो कही न कहीं cost बढ़ जाती है उसके बाद depend करेगा कि आप कितने implants आपकी भड़ी में डल रहे हैं अगर 6 implants पढ़ेंगे तो cost बढ़ जाएगी वो depend करेगा processes wise कि वो processes कैसा है patient का बहुत बहुत तरह के processes आते हैं जैसे अगर processes titanium का होगा तो वो expensive होगा chromium cobald का जो process दोगा वो थोड़ा सा economic होगा depend करेगा अगर polo-mollo का processes है तो वो अगर milled processes तो महंगा होगा अगर castable abutment डाल रहे हैं तो वो थोड़ा सा economic पड़ेगा अब TI based अगर आब abutment डालते हैं for a single implant वो सबसे best रहता है हम हमेशा कोशी चाहिए करते हैं कि जो implant डाले हैं वो top notch डाले अब top notch की बात करेंगे तो strawman का BLX implant जो हम regularly use करते हैं noble active का implant यूज करते हैं zimmer के implants यूज करते हैं top end implants है नौर इसके implant भी बहुत शांदार है zygomatic implants यूज कर रहे हैं normal implants यूज कर रहे हैं अब zygomatic implants में आप guide यूज कर रहे हैं non guided यूज कर रहे हैं तो मैं यह सारे के सारे जो factors हैं इंप्लांट के लिए जो processes की planning हो रही है, वो computer navigated surgery है, normal surgery है, तो वो एक सारे के सारे जो factors हैं वो depend करेंगे, processes आप कैसा दे रहे हैं patient को, और सबसे बड़ी बात है कि जो processes आपको जब आप मुह में लगाएंगे processes, ऐसा processes होना चाहिए, जो retrievable हो, maintainable हो, आपको जो processes देंगे, उसक scan है आपके पास, हमें पता लगेगा scan से, अब आप patient का scan कराएंगे, तो पता लगेगा कि ये, इसमें हड़ी इंप और implants कैसे हैं, बोन की density कहती है, बोन की width कैसी है, यहां देख सकते हैं, आपको blocks दिखने होंगे, इसमें पता लगता है कि जो implants है, यहां पर फॉरामन है, त तो वो कितना लेवल पर आएगा, तो CVCT planning से यही फायदा होता है, अब जो 6 implants अगर बोन में डल रहे हैं, तो वो cost कहीं न कहीं फरक पड़ेगा, उसके बाद अगर इस case में हमने freezing level grafting भी की थी, हमने यहां पर bone aug condition भी किया था, zygomatic implants दो डाले थे, अब दो normal implant डाले थे, तो वो कहीं न कहीं वो भी cost का factor पड़ेगा, digital processes का cost कहीं न कहीं जरूर फरक पड़ेगा, विकाज यह CAD CAM से बनाया गया होता है, तो इसका भी cost का कहीं न ही फरक पड़ता है, manual से, यह देख सकते हैं यहां पर, उसके बाद जो processes का design है, वो कैसा बना हुए, आर्टिकलेटर आप क digital उसको convert करना, उसके बाद processes कैसा दे रहे हैं patient को, तो एक अच्छी सी smile देने के लिए आप देख सकते हैं, यहां पर जो अगर zygomatic implant डाल रहे हैं तो कहीं न कोई cost पड़ेगा, तो एक ऐसा processes जहां पर बहुत सारे factors role play करते हैं, कि वो processes है, उसका क्या role है, यह सारे के सारे factors प पूछेंगे तो यह video जरूर देखिएगा, और इसलिए phone पर पताना मेरे लिए बहुत ही मुश्किल है, बट मैं हमेशा बोलता हूँ, आप लोगों का बहुत सारा प्यार मिला है, मैं बहुत बहुत शुक्रिया करता हूँ, बहुत सारा प्यार आपने बहुत trust किया है, patient मेर बहुत दूर से आते हैं, चाहे वो America हो, चाहे वो Europe हो, चाहे वो Afghanistan हो, चाहे वो Ahmedabad हो, मुंबई हो, तो आप लोगों का प्यार मिलके बहुत अच्छा लगा है, मेरी team दिन रात महनत करते हैं, चाहे वो surgical हो, चाहे वो professory को हमारी lab बहुत महनत करती है, आपको एक अच्छी सी smile देने के लिए, मैं अपनी team का जरूर शुक्रियादा करूंगा, अगर आपको भी चाहिए implant के बारे में जानकारी, तो जरूर आप clinic में विजिट कीजिए, I will be very very happy to help you, फोन पर बताना मुश्किल रहेगा, आपको भी नहीं समझ में आएगा, आप भी confused रहेगे, because looking at the videos, कह आपको जानकारी मिलेगे, जब आप clinic में इन-person जाएंगे, तो आपको जरूर उसका फायदा होगा, तो ये वीडियो जरूर शेर कीजिएगा, और अगर आपको अच्छा लगे, तो अपने friends, family के साथ जरूर शेर कीजिएगा, until next time, शुक्रिया.